ਦੋਸਤੋ, ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਰਿਪੋਰਟ ਲੈ ਕੇ ਚੈਨਲ Ritesh Lakhi Unplugged ਉੱਤੇ। ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ Punjab ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀਆਂ, ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨ ਦਾ, ਦਲ ਬਦਲਣ ਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਹੈ, ਜੋ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਅੱਜ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਦਲ ਬਦਲੂ ਲੀਡਰਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਫੋਕੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਹੈ, ਸਿਆਸਤ ਹੈ, ਉਸ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਸਮਾਂ ਕਿਉਂ ਵੇਸਟ ਕਰੀਏ ਤੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਮੁੱਖ ਏਜੰਡੇ ਤੇ ਵਾਪਸ ਕਿਉਂ ਨਾ ਰਹੀਏ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਿੱਧੂ Moosewala ਹੋਣਾ ਦੇ ਕਤਲਕਾਂਡ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਤਫਤੀਸ਼। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਉਸੇ ਉੱਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਆਧਾਰਿਤ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲੈਂਦਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਰਿਪੋਰਟ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ। आज की इस रिपोर्ट में मैं बात करूंगा कि सिद्धू Moosewala की जो मौत या उनकी जो हत्या है, उसकी जो तफ्तीश है, उसको एक केंद्रीय जांच एजेंसी कराए। इस चीज के लिए सिद्धू Moosewala का परिवार आज केंद्रीय गृह मंत्री से मिलता है, अमित शाह से उनकी चंडीगढ़ में मुलाकात होती है। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है क्योंकि मैं इस चीज का पक्षधर हूं और मैंने कल की रिपोर्ट में भी इस चीज पर काफी हद तक फोकस किया था कि इस मामले में, क्योंकि ये एक ना सिर्फ इंटर स्टेट गैंग्स का काम है बल्कि एक इंटरनेशनल साजिश है जिसमें कि विदेशों में बैठकर गैंगस्टरों ने एक इतनी बड़ी वारदात को अंजाम दिलाया है। सो ऐसे केस की इन्वेस्टिगेशन कोई केंद्रीय एजेंसी और वो भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सीबीआई, इंटरपोल या फिर अमेरिका, कनाडा की जो जांच एजेंसी हैं उनके साथ मिलकर काम करने की क्षमता रखने वाली कोई जांच एजेंसी ही इस मामले की पड़ताल करे तो ही बेहतर है। Punjab और हरियाणा हाई कोर्ट ने एक सिटिंग जज के न्यायिक आयोग के लिए एक जज देने से इनकार कर दिया। एक सेटबैक इसको मैं मान सकता हूं क्योंकि हमारी अदालतों के पास कई बार ये माना जाता है कि इतना तो समय होता है कि आधी रात को जाकर किसी वीवीआईपी के बेल एप्लीकेशन सुन ली जाए, उसको राहत देने के लिए अदालतों को खोल दिया जाए। लेकिन इतने बड़े और इतने संवेदनशील, एक सेंसिटिव, ये सिर्फ सिद्धू Moosewala का हत्याकांड नहीं बल्कि Punjab और पंजाबियों की सुरक्षा से जुड़ा हुआ एक इतना महत्वपूर्ण मुद्दा है और कितना महत्वपूर्ण है इसकी बातचीत मैं आने वाली इस रिपोर्ट के अगले हिस्से में आपके साथ साझी करूंगा। लेकिन आज इस रिपोर्ट में मैं जो जिक्र करना चाह रहा हूं वो है सिद्धू Moosewala किस मानसिक तनाव से ग्रस्त थे और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो कि किसी भी तफ्तीश का सेंट्रल पॉइंट होना चाहिए वो है सिद्धू Moosewala का वो कथित मैनेजर Shagunpreet Singh, जो कि इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में भागा हुआ बताया जा रहा है, अंडरग्राउंड है। ऑस्ट्रेलिया में वो कहां है उसका कोई बयान नहीं आया, उसकी तरफ से टोटल रेडियो साइलेंस मेंटेन किया गया है। Shagunpreet वो कड़ी है जो कि इस मामले में सिद्धू Moosewala की मौत क्यों हुई, क्या ये एक ऐसा केस था जिसमें कि सिद्धू Moosewala एक मिस्टेकन आइडेंटिटी का शिकार हुआ? मिस्टेकन आइडेंटिटी का शिकार इस लिहाज से कि वो जो हत्याकांड अगस्त 2021 में विक्की मिड्डूखेड़ा का होता है, जिसके एवज में या जिसके बदले सिद्धू Moosewala की इस हत्या को जस्टिफाई या एक्सप्लेन वो लॉरेंस बिश्नोई या गोल्डी बराड़ का गैंग कर रहा है, जो कि इस वारदात के पीछे है, जिसको मैं मानता हूं कि वो इस वारदात के पीछे है। क्या उस हत्याकांड और उस Shagunpreet की भूमिका एक बहुत महत्वपूर्ण कड़ी है जिसको अनरेवल करना, जिसको खोलना बहुत ज्यादा जरूरी है? तफ्तीशिया एजेंसियों की नजर हर पहलू पे हो सकती है। Punjab की जो एसआईटी इस मामले में जांच कर रही है वो इन सभी एस्पेक्ट्स की जांच जरूर कर रही होगी, लेकिन Shagunpreet वो चाबी हो सकता है जो कि असल वजह रहा। मैं इस चीज को मानता हूं कि Shagunpreet जब तक पुलिस के हत्थे या जांच एजेंसियों के साथ तालमेल नहीं करता, अगर वो निर्दोष है। विकी मिड्डूखेड़ा के अगस्त 2021 में हुए हत्याकांड का, जिसको कि लकी पटियाल द्वारा आर्मेनिया से बैठ के संचालित किया गया कौशल चौधरी के हिटमैन, उसके शार्प शूटर्स के द्वारा उस केस में मुख्य फैसिलिटेटर रेकी करवाने वाला यही Shagunpreet Singh था, जिसको कि कथित रूप से सिद्धू Moosewala का मैनेजर माना गया। लेकिन ये आपको बता दें कि सिद्धू Moosewala इस चीज से बहुत परेशान थे। अप्रैल का पहला महीना जब सिद्धू Moosewala अपना दुबई का टूर या उनका जो वहां पे एक शो होता है उसको मुकम्मल करके भारत वापस पहुंचते हैं, उनको यह पता लगता है अखबारों के माध्यम से कि सिद्धू Moosewala के मैनेजर का नाम आ रहा है और इसी Shagunpreet जो कि सिद्धू Moosewala का कोई भी कामकाज नहीं देखता था, इस चीज को सिद्धू Moosewala ने अपने बहुत करीबी दोस्तों के साथ साझा किया। जो लोग उनके आसपास रहते हैं वो चीज, वो लोग इस चीज को जानते हैं कि सिद्धू Moosewala इस चीज से परेशान थे कि इस Shagunpreet का नाम उनसे क्यों जोड़ा जा रहा है। सिद्धू Moosewala का कोई भी इस तरीके का ना तो प्रोडक्शन मैनेजर, ना प्रोडक्शन कंट्रोलर, ना ही कोई मैनेजर, ना ही कोई सोशल मीडिया हैंडलर Shagunpreet नाम से था। हाँ, ये Shagunpreet सिद्धू Moosewala के सर्कल से था। उस दुबई का जो टूर था जिसमें कि सिद्धू Moosewala के साथ तकरीबन डेढ़ से दो दर्जन उनके और साथी रहे होंगे, उनको एक और ग्रुप, तीन या चार लोगों के एक और ग्रुप में ज्वाइन किया था, क्योंकि Shagunpreet उसी सर्कल से था। सो दुबई में सिद्धू Moosewala और Shagunpreet इकट्ठे थे, जिसके बाद कि ये दोनों वापस भारत आते हैं। लेकिन जब मीडिया में, अखबारों में इस चीज का जिक्र उठता है कि दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने बारह ऐसे कुख्यात गैंगस्टर पकड़े हैं जिनमें से वो तीन शूटर शामिल है जिन्होंने अगस्त 2021 में विक्की मिड्डूखेड़ा की हत्या की और उस हत्याकांड में Shagunpreet का नाम आ रहा है। उसके बाद Shagunpreet को टिप ऑफ मिलने के बाद वो फटाफट भारत से ऑस्ट्रेलिया निकल जाता है। Shagunpreet के ऑस्ट्रेलिया निकलने के बाद भी सिद्धू Moosewala भारत में रहते हैं। अप्रैल के पहले महीने में मीडिया में ये खबरें आनी शुरू होती हैं जो कि सिद्धू Moosewala को विचलित करती हैं। सिद्धू Moosewala इस चीज की शिकायत अपने मन में लेकर बैठा था कि मीडिया और अन्य लोग उनसे पूछ नहीं रहे Shagunpreet उनका मैनेजर है नहीं है, उसके क्या संपर्क उनके साथ है, इस बारे में उनसे कोई भी जवाब, सवाल जवाब करना नहीं चाहता, ना ही उनको पुलिस बुलाना चाहती है। वो अपनी क्लैरिफिकेशन दे तो किसको दे और क्यों दे, खुद जाके वो क्यों लोगों को ये डिक्लेयर करे कि जिस शख्स का नाम आ रहा है, जो Shagunpreet नाम का शख्स है, उससे उनका कोई लेना देना नहीं है। ये सिद्धू Moosewala के साथियों का जो उनके साथ रहे, जिनसे सिद्धू Moosewala ये बातचीत करते रहे, कुछ इंटरव्यूज में भी सिद्धू Moosewala ने बात की कि एक मर्डर केस के अंदर अब उनको घसीटा जा रहा है, एक ऐसे शख्स के साथ उनका नाम जोड़ा जा रहा है जो कि ना तो उनका मैनेजर था, ना कभी उनसे जुड़ा रहा है किसी भी एस्पेक्ट से। हाँ, Shagunpreet उनके सर्कल में जरूर था। सो कहने का मुद्दा यह है कि सिद्धू Moosewala इस केस में Shagunpreet के साथ अपनी एसोसिएशन को लेकर काफी परेशान थे और इसी तनाव के चलते अप्रैल और मई का तकरीबन पूरा महीना उन्होंने निकाला। इसी दौरान उनको धमकियां भी लगातार मिल रही थी। यहां मैं, मैं थोड़ा सा आपको, अ, रिमाइंड करके पीछे लेके जाना चाहूंगा। सिद्धू Moosewala की उम्र महज 28 साल की थी। 2018 से लेकर 2022 जब तक 29 मई को उनकी मौत नहीं हो गई, महज चार साढ़े चार साल के समय में सिद्धू Moosewala ने अंडरवर्ल्ड के साथ एक ऐसी लड़ाई लड़ी जिसमें कि शायद वो अकेले थे, उनके साथ और कोई भी नहीं था। 2018 से उनको धमकियां मिलने का सिलसिला शुरू होता है। लॉरेंस बिश्नोई सबसे पहले सिद्धू Moosewala से फिरौती मांगता है, जो कि रंगदारी मांगता है, जो कि वो नहीं देता, जिसके बाद फोन पे तलखी होती है। अब इस चीज को सिद्धू Moosewala की मजबूती समझा जाए कि उन्होंने इस नोटोरियस गैंग लॉरेंस बिश्नोई, गोल्डी बराड़ के इस गैंग के सामने हाथ खड़े नहीं किए, इनको लाखों रुपए की वो रंगदारी नहीं दी जो कि इस गैंग द्वारा लगातार उनसे मांगी जा रही थी। फोन पर तलखी भी हुई, लॉरेंस बिश्नोई के साथ सिद्धू Moosewala की तलखी हुई, जिसके बाद वो झगड़ा बढ़ा। और आपको यह बता दूं कि सिद्धू Moosewala पिछले चार साल, चार सवा चार साल 2018 से लेकर 2021 के उस महीने तक जब तक वो कांग्रेस में शामिल नहीं हो, हो गए, ये भी 2022 और 21 के अंत और 2022 की बात है, जबकि सिद्धू Moosewala Punjab में चुनावों से पहले कांग्रेस में शामिल होते हैं। और इसका एक बहुत बड़ा कारण था सिद्धू Moosewala को अपनी जान का खतरा, जो कि उनको उन्हीं गैंगस्टर से था। 2018 से लेकर 2021 के अंत तक सिद्धू Moosewala बठिंडा और मानसा के स्थानीय जो पुलिस अधिकारी हैं, जिसमें एक एसएचओ से लेकर डीएसपी से लेकर एसपी स्तर के अधिकारी थे, उनके तरले, उनकी मिन्नतें करते रहे सुरक्षा गार्ड्स के लिए, लेकिन उनको सुरक्षा गार्ड नहीं मिल रहे थे। आखिर में सिद्धू Moosewala को यह समझ आ गया कि उनका एकमात्र जरिया इस देश में, Punjab में सुरक्षित रहने का है, वो है राजनीति में आना। चुनाव सामने थे, कांग्रेस पार्टी को जरूरत थी और कांग्रेस पार्टी के जो, मौजूदा अध्यक्ष हैं अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग, उनसे उनके अच्छे रिश्ते थे, जिस कारण सिद्धू Moosewala कांग्रेस में शामिल हुए। जिस दिन सिद्धू Moosewala कांग्रेस में शामिल होते हैं उस दिन उनको सुरक्षा मिल जाती है। यहां पे 2021 की उस घटना का जिक्र भी आता है, जबकि माना गया कि कुछ ऐसे गैंगस्टर और शूटर थे जो कि सिद्धू Moosewala को निशाना बनाने की नीयत से उनके गांव आ पहुंचे थे और उनके घर पर ही एक हमला करना चाहते थे। लेकिन आखिरी मौके सिद्धू Moosewala के पिता को इनमें से कुछ गैंगस्टरों ने पहचाना, जिसके बाद कि यह समझ में आया कि सिद्धू Moosewala के पिता जो कि उनके पुराने जानकार थे, जिसके बाद ये जो शूटर गैंग था ये वापस लौट गया। इन्होंने उस हत्याकांड को या उस जानलेवा हमला जो कि हो सकता था उसको एग्जीक्यूट नहीं किया। इस तरीके की वारदातें और इस तरीके की धमकियां, धमकियों की तो कोई ऐसी सूची ही नहीं है जो कि सिद्धू Moosewala को लगातार 2018 से 2021 और 22 तक उनकी मौत, उनकी हत्या से कुछ दिन पहले तक मिलती रही और सिद्धू Moosewala इस चीज को लेकर काफी परेशान थे। कांग्रेस ज्वाइन करने के बाद सिद्धू Moosewala को 8 Punjab पुलिस के कमांडो मिले, क्योंकि वो एक सत्ताधारी पार्टी से थे, यानी कि सत्ता पक्ष की कांग्रेस की पार्टी से, उनको वो सुरक्षा जिसके लिए वो लगातार तरसते रहे। पहले भी उन्होंने कुछ ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कंट्रोल यूनिट के अफसरों से संपर्क किया, जिन्होंने उस घटना 2021 की उस घटना जिसमें कि कुछ शूटरों द्वारा उनको निशाना बनाए जाने की एक असफल कोशिश कथित तौर पर की गई थी, उसमें उनको कुछ गनमैन दिए थे, लेकिन वो ज्यादा लंबा समय वो सिस्टम नहीं चल पाया, जिसके बाद उनको असल सुरक्षा यानी कि 8 Punjab पुलिस के कमांडो तब मिले जब वो कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए और मानसा से उन्होंने चुनाव लड़ने का इरादा किया। कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करते ही सिद्धू Moosewala इन 8 Punjab पुलिस के कमांडोज की हिफाजत में खुद को महफूज मानने लगे थे। तीन साढ़े तीन साल सुरक्षा के लिए तरसने के बाद वो सिद्धू Moosewala जो कि लगातार गैंगस्टरों की धमकियां जो कि उनको लगातार मिलती रही, उसके बाद ये मान चुके थे कि Punjab में उनके रहने का और महफूज रहने का एकमात्र जरिया राजनीति में एंट्री था। और वो डेस्परेटली एक विधायक इसलिए नहीं बनना चाहते थे कि उनकी राजनीति में कोई दिलचस्पी थी, बल्कि उनका सिर्फ एक मकसद था, Punjab को वो छोड़ के जाना नहीं चाहते थे। उनके माँ-बाप बुजुर्ग थे, बहुत से लोगों ने उनको राय दी कि कनाडा, अमेरिका कहीं की भी इमिग्रेशन वो ले सकते हैं, लेकिन क्योंकि उसके माता-पिता जो थे वो गांव में रहते थे, बहुत ही साधारण परिवार से ये लोग थे, इस गांव को अपने माता-पिता को छोड़ के जाने के लिए सिद्धू Moosewala उन सालों में तैयार नहीं हुआ। लेकिन जब उसको 8 कमांडोज मिल जाते हैं और वो चुनाव प्रचार करता है, उस दौरान भी माना गया कि तकरीबन 4 से 5 बार ये प्लानिंग किया गया कि सिद्धू Moosewala पर हमला किया जाए, लेकिन ये हमला हो नहीं पाया। आखिर में चुनाव खत्म हुए, संपन्न हुए, जिसके बाद सिद्धू Moosewala और कांग्रेस पार्टी उन चुनावों में हारी। जिस दिन सिद्धू Moosewala मानसा का ये विधानसभा का चुनाव हारते हैं, उस दिन वो काफी डिप्रेस थे और उनके तनाव और उनके मन का जो दुख था वो हार की वजह से कम और अपनी सुरक्षा की चिंता की वजह से ज्यादा था। और ये सारा का सारा जो नैरेटिव और डिस्कोर्स था ये अपनी निजी सुरक्षा को लेकर था। मैं आपको ये बता दूं कि Punjab में आप, आप ये भी सोच सकते हैं कि सिद्धू Moosewala अपनी सुरक्षा को लेकर, क्योंकि गैंगस्टर उनको धमकियां दे रहे थे, उनसे रंगदारी की वसूली की मांग कर रहे थे, वो इतने चिंतित क्यों थे? Punjab में एक बहुत ही नोटेड सिंगर रहे हैं परमीश वर्मा, जिनसे कि कुछ लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई थी। ये रंगदारी परमीश वर्मा से मांगी थी लक्की पटियाल और रिंदा संधू वगैरह, दिलप्रीत बाबा वगैरह के गैंग ने। इनफैक्ट दिलप्रीत बाबा वो गैंगस्टर थे जिन्होंने ये रंगदारी की मांग की थी। परमीश वर्मा ने फोन पर, अ, इस रंगदारी को देने से इनकार कर दिया और गैंगस्टरों को बोल दिया कि वो जो करना चाहें कर ले। ये कहने के बाद परमीश वर्मा की गाड़ी पर एक बहुत ही खतरनाक हमला होता है। यह हमला परमीश वर्मा को सबक सिखाने के लिए किया जाता है। कुछ लाख रुपए की मांग थी, परमीश वर्मा ने उस मांग को ठुकरा दिया। तकरीबन 70 से 80 गोली, गोलियां जो थी परमीश वर्मा की एसयूवी पर चंडीगढ़ के पास मोहाली में दागी गई। परमीश वर्मा पर हुआ यह हमला जानलेवा हमला हो सकता था। यह हमला एक विरोधी गैंग की तरफ से किया गया था। दिलप्रीत बाबा का गैंग लॉरेंस बिश्नोई का एक ऑपोजिट गैंग माना गया है। ये लक्की पटियाल का वही गैंग है जो कि गोल्डी बराड़ और लॉरेंस बिश्नोई का विरोधी है। लेकिन परमीश वर्मा पर इस तरीके से अंधाधुंध फायरिंग करके एक मैसेज दिया गया। इस हमले में परमीश वर्मा को मारने का इरादा नहीं था, लेकिन गोलियां बहुत ज्यादा उस एसयूवी पर चलाई गई। परमीश वर्मा को उसके पैरों में गोली लगती है, जिसके बाद वो हॉस्पिटलाइज होते हैं। उस हमले में उनकी जान बाल बाल बची। इस हमले के बाद परमीश वर्मा को लाखों रुपए की रंगदारी उस गैंगस्टर या उस गैंग को देनी पड़ी। इसके अलावा और भी Punjab के बहुत से ऐसे सिंगर्स थे जिनको रंगदारियां लगातार इन गैंगस्टर को देनी पड़ रही थी। Punjab के उन चुनिंदा सिंगर्स यानी कि गायकों में से एक थे गिप्पी गरेवाल, जो कि इन गैंगस्टरों की धमकियों के सामने नहीं झुके। Punjab पुलिस ने उनको एक बहुत ही हाई ग्रेड की जो सुरक्षा थी वो कवच दिया। उनके अपने पर्सनल बॉडीगार्ड भी उनके साथ आज चलते हैं। तो गिप्पी गरेवाल, अ, एक ऐसे गायक थे और ऐसे बहुत से और गायक रहे, लेकिन गिप्पी गरेवाल और सिद्धू Moosewala में एक बेसिक फर्क था। गिप्पी गरेवाल ने इस सारी बातचीत के बाद अपनी एक बहुत लो प्रोफाइल मेंटेन की। अपने गीतों में, अपनी, अ, फिल्मों में उन्होंने कभी भी उन गैंग्स को या ऐसे गैंगस्टरों को, ऐसे क्रिमिनल्स को चुनौतियां नहीं दी। लेकिन सिद्धू Moosewala एक ऐसे कलाकार थे, फनकार थे, जिनके गीतों, जिनके संगीत, जिनकी गायकी और जिस तरीके से उनके गीतों को लिखा जाता था, उनमें एक चैलेंज भी हमेशा दिया जाता रहा। सो सिद्धू Moosewala अपने ग्राउंड पर खड़े हुए थे, वो इन गैंगस्टरों के सामने ना झुकने के लिए अड़े हुए थे। यही कारण बना कि सिद्धू Moosewala को टारगेट किया गया।
खैर, Punjab के चुनावों के बाद सिद्धू Moosewala की हार होती है, जिसके बाद उनके आठ जो Punjab पुलिस के कमांडोज का उसको कवच दिया गया था, घेरा दिया गया था, वो डाइल्यूट किया जाता है। आठ से चार कमांडो कर दिए गए और फाइनली उनतीस मई जिस दिन उन पर यह जानलेवा हमला होता है, उससे दो दिन पहले Punjab सरकार ने 424 लोगों की सुरक्षा को डाउनग्रेड किया और चार जो कमांडोज थे सिद्धू Moosewala के, उनको कम करके सिर्फ दो कमांडोज पर लिमिट कर दिया। सिद्धू Moosewala लगातार अपने डाउनग्रेड होते जा रहे सुरक्षा कवर को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित भी थे और परेशानी में भी थे। इस परेशानी को वो अपने बहुत ही करीबी लोगों से तो शेयर कर पा रहे थे, लेकिन पब्लिकली इस गुस्से के साथ वो नहीं आ पा रहे थे, क्योंकि उनको चार कमांडोज भी कम लग रहे थे और दो कमांडोज का तो मतलब ही कुछ और था। और अब मैं उस ऑडियो क्लिप पे आता हूं जिसकी बात, जिसका जिक्र मैंने कुछ देर पहले किया। सिद्धू Moosewala एक high grade bullet proof vest चाहते थे। हालांकि उनके पास पहले भी कुछ वेस्ट थी, लेकिन कुछ ऐसे high grade bullet proof vest थे जो कि अमेरिका से वो ऑनलाइन एक्सेस करना चाहते थे। अमेरिका के एक गन मैन्युफैक्चरर जो कि बेसिकली असॉल्ट राइफलें, मशीन गन्स वगैरह बनाते हैं, डिजाइनर भी हैं और लाइसेंस शुदा अमेरिकन गवर्नमेंट से उनके पास इस चीज़ की अथॉरिटी है कि वो इन गन्स को बना सकते हैं। तो उनके जरिए सिद्धू Moosewala ने उस बुलेट प्रूफ वेस्ट को लेने की इच्छा जाहिर की थी। और जो मैं क्लिप आपको सुनाने जा रहा हूं, इसमें आवाज सिद्धू Moosewala की है और उन्हीं आर्म्स मैन्युफैक्चरर जो सज्जन हैं, उन्होंने इस हत्याकांड के बाद ये क्लिप मुझे भेजा था जिसमें कि सिद्धू Moosewala की सुरक्षा और उसको लेकर जो चिंता उनके मन में थी, ये एक तकरीबन कुछ महीने पहले की क्लिप बताई जा रही है जिसमें सिद्धू Moosewala उनसे उस बुलेट प्रूफ वेस्ट की बात कर रहे हैं। मैं दो बार इस क्लिप को आपकी नजर करूंगा, बहुत ब्रीफ क्लिप है, आप काइंडली सुनिए, उसके बाद इस बात को आगे कंटिन्यू करेंगे।
ਵੀਰੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਦੱਸਿਓ ਵੀਰੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਅਹ, ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸਿਓ ਵੀਰੇ, ਉਹ ਵੈਸਟ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ ਵੀਰੇ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਆਰਡਰ ਹੋਊਗੀ। ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂੰ ਹੀ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀਰੇ ਆਨਲਾਈਨ ਕਰਨੀ ਪਊ ਆਰਡਰ। ਬਈ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਖਾਸ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੈਸਟ ਮਿਲ ਜੇ ਜੀ? ਵੈਸਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਸਟ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਉਹ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ, ਸਟੈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੀ 12 ਬੋਰ ਦਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਾ ਪਿਆ ਬਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਈ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਸੀਗੀ ਇੰਡੀਆ ਉਹਦੀ। ਵੀਰੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਦੱਸਿਓ ਵੀਰੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਅਹ, ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸਿਓ ਵੀਰੇ, ਉਹ ਵੈਸਟ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ ਵੀਰੇ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਆਰਡਰ ਹੋਊਗੀ। ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂੰ ਹੀ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀਰੇ ਆਨਲਾਈਨ ਕਰਨੀ ਪਊ ਆਰਡਰ। ਬਈ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਖਾਸ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੈਸਟ ਮਿਲ ਜੇ ਜੀ? ਵੈਸਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਸਟ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਉਹ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ, ਸਟੈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੀ 12 ਬੋਰ ਦਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਾ ਪਿਆ ਬਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਈ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਸੀਗੀ ਇੰਡੀਆ ਉਹਦੀ।
इस ऑडियो क्लिप से आपको अच्छी तरह अंदाजा लगा जो नर्वसनेस थी सिद्धू Moosewala की आवाज में, वो कितने चिंतित थे अपनी सुरक्षा को लेकर। अपने वीडियोस में, अपने गीतों में, अपनी टेलीविजन इंटरव्यूज में, मीडिया के सामने वो जितने मर्जी कॉन्फिडेंट नजर आए, उन्होंने प्रचार किया लोगों से दहाड़ दहाड़ कर ठोक के अपनी बात कर रहे थे, लेकिन अंदर से सिद्धू Moosewala हर समय हर घड़ी चिंतित थे। उनको पता था कि उनका जो थ्रेट परसेप्शन है किन लोगों से है। आज लोग डीप स्टेट की बात कर रहे हैं, आज लोग हर किस्म की कॉन्स्पिरेसी की बात कर रहे हैं। इस घटना के कुछ घंटे बाद जो मैंने खुलासा किया था या जो गोल्डी बराड़ ने मुझे बताया था, एक काफी हद तक वो बड़ा कारण हो सकता है। हालांकि इस मामले की पुलिस इन्वेस्टिगेशन जरूरी है, लेकिन सिद्धू Moosewala भी इस चीज को, उस खतरे को लगातार जानते थे। आप लोग, मैं, हम लोग उन चीजों को नहीं समझ सकते, नहीं जान सकते जिनके बारे में हमें जानकारी ना हो, लेकिन सिद्धू Moosewala को लगातार इन गैंगस्टर से हमला खतरा था, इन गैंगस्टर का ही डर था। सिद्धू Moosewala अपनी सिक्योरिटी को लेकर चिंतित थे और वो लगातार पुलिस अफसरों के तरले मिन्नतें करते, करते रहे। और ये जो क्लिपिंग बताई जा रही है, इसके कुछ महीने बाद उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन की, जिसके बाद उनको सुरक्षा का वो घेरा दिया गया, जिसको बाद में हटा लिया गया, उनको फिर से उसको डाउनग्रेड कर दिया गया। और उसके कुछ ही घंटे बाद, तकरीबन 48 घंटे बाद ये बहुत बड़ी वारदात हुई। Shagunpreet में मैं वापस आना चाहूंगा कि Shagunpreet वो किरदार, वो कैरेक्टर जो कि ऑस्ट्रेलिया में बैठा है। मैं आपको ये बता दूं कि सिद्धू Moosewala का जब नाम Shagunpreet से जोड़ा जाना शुरू हुआ मीडिया में, सिद्धू Moosewala ने Shagunpreet से कांटेक्ट करने की कोशिश की। Moosewala के सारे कॉल्स अनआंसर्ड गए। Moosewala ने कई वॉइस नोट भी Shagunpreet के लिए छोड़े, लेकिन Shagunpreet ने कोई भी जवाब नहीं दिया। और आज तक इतनी बड़ी घटना होने के बाद इस चीज को नजरअंदाज करके कि एक इतने बड़े सिंगर, एक सुपरस्टार की मौत इस जघन्य हत्याकांड में हो जाती है, इस Shagunpreet ने आज तक अपनी पोजीशन को क्लैरिफाई नहीं किया है। कोई अफसोस का कोई मैसेज नहीं, कोई भी ऐसी बातचीत नहीं, टोटली आदमी अंडरग्राउंड है। उसूल तो यह बनता था कि Shagunpreet जब भी उसका नाम मीडिया में आया, जब वो ऑस्ट्रेलिया फरार हुआ, जब वो ऑस्ट्रेलिया जाके अंडरग्राउंड हुआ, जब उसका नाम सिद्धू Moosewala के साथ एसोसिएट हुआ, उसे उसी वक्त एक वक्तव्य देना चाहिए था, उसे स्टेटमेंट देनी चाहिए थी और अपने आप को सिद्धू Moosewala से डीलिंक करना चाहिए था। यह बहुत जरूरी था और सिद्धू Moosewala भी लगातार ये कोशिश कर रहे थे कि किसी तरीके से ये क्लैरिफिकेशन हो पाए। सिद्धू Moosewala खुद इस मामले को क्लैरिफाई करना नहीं चाहते थे, क्योंकि वो मानते थे कि अगर वो खुद ब खुद मीडिया में या पुलिस के सामने जाते हैं, जब तक उनको पुलिस नहीं बुलाती है, मीडिया उनसे नहीं पूछता, वो इस बारे में क्यों बातचीत करे। सो इन चीजों को लेकर वो बात जो थी वो क्लैरिफाई नहीं हो पाई। Shagunpreet नाम का ये जो संदिग्ध किरदार है, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि सिद्धू Moosewala की इस हत्या का कारण इस मिसअंडरस्टैंडिंग, अगर ये विरोधी गैंग की एक मिसअंडरस्टैंडिंग है तो इसके लिए हम Shagunpreet की इस चुप्पी को भी कुछ हद तक जिम्मेवार मान सकते हैं। ये एक अलग बात है कि रंगदारी की वसूली, लॉरेंस बिश्नोई गैंग की इस चीज को लेकर ईगो इशू कि इतना बड़ा सुपरस्टार जो कि करोड़ों रुपया हर साल कमाता है और हमें रंगदारी नहीं देता, ये कैसे संभव है? इस ईगो में आके इस गैंग ने यह हमला करवाया है। लेकिन Shagunpreet जैसे कैरेक्टर और किरदारों का भी पब्लिक डोमेन में सामने आना बहुत जरूरी था, क्योंकि ये वही लोग हैं, अगर ये समय रहते वो क्लैरिफिकेशन जारी करते, बताते कि ये सिद्धू Moosewala के मैनेजर नहीं हैं, बताते कि इन्होंने कभी भी सिद्धू Moosewala का कोई भी कामकाज नहीं संभाला है, और अगर विक्की मिड्डूखेड़ा की हत्याकांड में उसका अपना नाम आ रहा है तो उसके अपने नाम के साथ-साथ सिद्धू Moosewala को बदनाम ना किया जाए। लेकिन एक बार भी ये क्लैरिफिकेशन, अगर ये झूठी क्लैरिफिकेशन भी एक मिनट के लिए होती तो भी बात समझ में आती, लेकिन ये क्लैरिफिकेशन तक Shagunpreet की तरफ से नहीं आई। और माना यह जाता है, इंटरनल सर्कल की तरफ से माना यह जाता है कि सिद्धू Moosewala काफी हताश थे और काफी डिजेक्टेड थे, इस बात को लेकर बहुत परेशान थे कि उनका नाम खामखा इस मर्डर केस में विक्की मिड्डूखेड़ा के उस हत्याकांड में या उनके जो मैनेजर बताकर Shagunpreet के साथ जोड़ा जा रहा है। ये वो फैक्टर थे और ये वो कारण थे जो कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह भी रहे हो सकते हैं, जिसके बाद उस गैंग जो कि उनसे रंगदारी की एक मोटी रकम चाहता था, ना उस रकम के मिल पाने की सूरत में उसने वो जानलेवा उन पे हमला किया जिसकी मिसाल शायद इस देश और Punjab के इतिहास में ना ही मिले। जिस तरीके का कातिलाना ये हमला था, डेडली और डेयरिंग ये हमला था। मैं यहां पे इस पूरे सिस्टम को भी जिम्मेवार मानता हूं। हमें यह मानना पड़ेगा कि सिद्धू Moosewala को उन 8-9 शूटर जो कि अलग-अलग गाड़ियों में भर के आए उन्होंने मार दिया, या किसी गोल्डी बराड़ या फिर लॉरेंस बिश्नोई ने जेल से बैठकर या कनाडा से मरवा दिया, या फिर किसी डीप स्टेट ने उसको मरवा दिया, जिस तरीके की इंसिनुएशंस लोग करते रहते हैं। ये सारी चीजों को हम साइड पे कर दें, लेकिन अगर आज हम इस हत्याकांड की गहराई को जानते हैं और समझते हैं, आप और हम अगर एक सही अंदाज लगाना चाहते हैं, सही अनुमान लगाना चाहते हैं, तो हम ये मानकर चले कि सिद्धू Moosewala कुछ मुट्ठी भर गैंगस्टरों या कुछ ऐसे गैंग्स का निशाना नहीं बना, वो कुछ ऐसी ताकतों का निशाना नहीं बना, बल्कि वो एक ऐसे सिस्टम का निशाना बना है जिसमें हमारे वो पुलिस अफसर, वो सरकारें शामिल हैं जिन्होंने तीन तीन, साढ़े तीन तीन साल गैंगस्टरों से लगातार इन गायकों को मिलने वाली धमकियों की थ्रेट परसेप्शन को समझा नहीं। सुरक्षा देना और सुरक्षा लेना Punjab में एक स्टेटस सिंबल है, एक प्रेस्टीज सिंबल है। और उसके बाद चिंताएं हमारे कुछ बुद्धिजीवी वर्ग करते हैं कि श्री अकाल तख्त साहब के जत्थेदार ने अगर लाइसेंसी वेपन्स को अपने पास रखने के लिए सबको अपील की हो, सिख कम्युनिटी को उनकी अपील थी, लेकिन मैं तो मानता हूं कि सबके लिए जरूरी है। Punjab में दिन दहाड़े हो रही हत्याएं, Punjab में इस तरीके की जो स्थिति है उसके लिए अगर एक व्यक्ति अपने पास एक लाइसेंसी हथियार रखता है तो हमारा एक बहुत बड़ा बुद्धिजीवी वर्ग उठ के खड़ा हो जाता है, इसको एक अलार्मिस्ट सजेशन बताता है। हमारे अंदर की नैतिकता और अपने आप को पॉलिटिकली करेक्ट दर्शाने वाला इंसान तब तो उठकर खड़ा हो जाता है जब एक अकाल तख्त साहब के जत्थेदार लाइसेंसी वेपन्स को रखने की बात करते हैं। लेकिन जब एक सिंगर अपनी सुरक्षा का मारा बुलेट प्रूफ जैकेटें दुनिया भर में तलाशता फिर रहा होता है, उसकी बात को सुनने और समझने वाले कितने लोग हैं, कितनों तक ये जानकारी पहुंच पाई।
सो, ये सिस्टम एक फेल्ड सिस्टम है। हमने एक ऐसा कल्चर Punjab में बना दिया है जिसमें कि सुरक्षा का आदान प्रदान, सुरक्षा लेना देना, किसको देना है, ये पहले तो एक राजनीति का विषय है। उसके बाद आम आदमी पार्टी की सरकार और भगवंत मान ने इसको एक नुमाइश का ही विषय, विषय जो है वो बना डाला। तो ले दे के हम सुरक्षा पर और सुरक्षा के इस खिलवाड़ पर वो राजनीति कर रहे हैं जो कि एक घातक राजनीति है। श्री अकाल तख्त साहब के जत्थेदार साहब को जेड प्लस सिक्योरिटी दी गई है और हमारे यहाँ बहुत से ऐसे लीडर साहिबान खड़े हो गए जिन्होंने अपीलें की पब्लिक मंचों से कि श्री अकाल तख्त साहब के जत्थेदार को जेड सुरक्षा लेने की जरूरत नहीं है। बहुत इसके लिए फलसफे और लॉजिक दिए गए। सुरक्षा से जुड़े हुए मुद्दों पर राजनीति और इन मुद्दों को अंडर एस्टिमेट करना अपने आप में बहुत घातक है। और Punjab में अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा कल्चर बन चुका है, किसी को गनमैन दिए जाने हैं, किसी को कोई वेपन लाइसेंस पे दिया जाना है, वो भी राजनीति का विषय है। उस पर एक पूरी लंबी चौड़ी मॉरल डिबेट है। इस चीज़ को बिल्कुल इग्नोर हम करते हैं कि हमारे आसपास हो क्या रहा है। हमारे आसपास दंदनाते गैंगस्टर घूम रहे हैं, गोलियां चल रही हैं, लोगों के कत्ल हो रहे हैं, लेकिन हम लोग, अ, ऐसी चीज़ों पर बहुत बड़े मॉरलिस्ट पोजीशंस लेके खड़े हो जाते हैं। हम लोग उन चीज़ों की पॉलिटिकल करेक्टनेस को साबित करने के लिए लंबे लंबे आर्ग्यूमेंट, लंबे लंबे जो, अ, वक्तव्य है वो देते हैं। लेकिन fact of the matter is कि जब कोई दुर्घटना होती है, जब कोई वारदात होती है, उसके बाद हमारे पास जवाब नहीं होते। और आज जिस तरीके से जो हश्र आम आदमी पार्टी या भगवंत मान की सरकार, जिसको आज एक जवाब नहीं देना रहा इस मुद्दे पर, क्योंकि सुरक्षा के मुद्दे पर कुछ पार्टियां राजनीति करती हैं और इस पार्टी ने ना सिर्फ राजनीति की बल्कि उसकी नुमाइश करने की भी कोशिश की। नतीजे इनके सामने है और एक बहुत बड़ा सितारा हमने खो दिया। Punjab का ये दुखांत है, Punjab का ये, Punjab की त्रासदी है कि हमने इस सिक्योरिटी के इशू पर इन नाजुक, इन असुरक्षित हालात में हम इन सुरक्षा के मुद्दों को राजनीति का विषय बनाते हैं। ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य है, एक सिस्टम का फेलियर है। इस सिस्टम ने सिद्धू Moosewala को मारा है। वो गैंगस्टर तो उस सिस्टम की छोटी-मोटी ऑफशूट्स हैं, मैं उनको इतना बड़ा, अ, मानता ही नहीं हूं। लेकिन अगर इस सिस्टम ने समय रहते सिद्धू Moosewala को तरसाया ना होता उस सुरक्षा के लिए, सुरक्षा का इतना बड़ा हौवा जो हम लोग अक्सर बना देते हैं, और ये पूरी की पूरी जो घटना हुई है सिद्धू Moosewala की, ये भी उसी सुरक्षा के हौवे और उसकी नुमाइश के बाद हुई है। जैसे ये पता लगता है उन लोगों को, ये बताया जाता है कि सिद्धू Moosewala कुछ ही दिन बाद, अ, जून के अगले हफ्ते में कनाडा और अमेरिका निकलने वाले थे और उसके बाद 6 महीने तक उनको कनाडा में और अमेरिका में अपने शोज करने थे। सो गैंगस्टर अच्छी तरह जानते थे कि उनको हिट करने का, उनको मारने का बहुत सीमित समय है। और जैसे ही सरकार की ये अनाउंसमेंट आई कि सुरक्षा डाउनग्रेड हुई और Moosewala का नाम पहले नंबर पे था, उनके गनमैन और कम कर दिए गए। उसके बाद गैंगस्टर पूरी तरीके से तैयार होकर शूटर आए। उनका इरादा था कि बुलेट प्रूफ गाड़ी हो ना हो, कमांडो हो ना हो, Sidhu Moosewala को वो टारगेट करेंगे और सिद्धू Moosewala बहुत ही आसानी के साथ उनको एक सिटिंग डक की तरह उस थार जीप में मिल गए जो कि किसी भी हद तक सिक्योर नहीं थी और अनफॉर्चुनेटली उनके पास अपनी उनका जो लाइसेंसी वेपन था उसमें भी असला नहीं था। सो एक बहुत बड़ा दुखांत है हमारे सिस्टम का। पूरे सिस्टम की जांच होनी चाहिए। सीबीआई जांच सिर्फ इस चीज़ की जांच ना करे कि कौन से गैंगस्टर, कौन से शूटर, कौन सी डीप स्टेट इसकी इसके पीछे थी। डीप स्टेट की तो खैर क्या पड़तालें होनी है। ये इस तरीके के आर्ग्यूमेंट्स या लॉजिक को अपनी बात को सही साबित करने और औरों की बात को गलत साबित करने तक के लिए इस्तेमाल किया जाता रहे तब तक तो ठीक है, लेकिन जब किसी की जान पर बन आई हो, बात सुरक्षा की हो, उस वक्त कितना का वाजिब है कि इन मुद्दों को, इन आर्ग्यूमेंट्स को घसीटा जाए, इस डिबेट को आगे तक चलाया जाए। सो सुरक्षा को लेकर एक बहुत बड़ी चूक हुई है, ये सिस्टम फेल हुआ है सिद्धू Moosewala की प्रोटेक्शन में, इस चीज के बहुत सबूत है। अगर कभी इसकी कोई जांच करे, चाहे वो न्यायिक आयोग हो या फिर सीबीआई हो, इन एस्पेक्ट्स की जांच जरूर की जाए। सिर्फ उनतीस मई का हमला, गैंगस्टरों की साजिश और उसके लॉजिस्टिक्स तक ये जांच ना रहे, बल्कि उसके पिछले कई सालों में और, और भी सिंगर्स जो कि इस वक्त दबे बैठे हैं, कई लोग रंगदारी की बहुत बहुत मोटी कीमतें प्रोटेक्शन मनी की शक्ल में कई गैंगस्टरों को दे रहे हैं, उनको भी सामने आने की जरूरत है। इतनी बड़ी हत्या के बाद अगर ये सिंगर इन गैंगस्टरों के आगे, दबाव के आगे झुकेंगे, फिर ठीक है कि इनके पास कोई ऐसा कारण नहीं है। जो लोग अड़े, जो लोग खड़ने की कोशिश करें इन गैंगस्टरों के सामने, वो गोली खाएं। ऐसे में कोई बड़ा कारण नहीं है कि और सिंगर चुपचाप इन लोगों को रंगदारी और प्रोडक्शन मनी देके अपनी जान बचाकर अपना काम करते रहे। लेकिन समय की ज़रूरत है, समय का तकाजा है कि इन लोगों को भी उठना होगा। आज सिद्धू Moosewala है, कल कोई और हो सकता है। इस ट्रेंड को आगे बढ़ने दिया नहीं जा सकता। और ये जो हमारे पॉलिटिशियन राजनीति करते हैं, जो सरकारें सियासत कर रही हैं, इनको अपने अंदर देखने की ज़रूरत है। They need to self introspect. एक सड़ा गला सिस्टम दिया है, वीवीआईपी सिक्योरिटी के नाम पर ये दुकानें खड़ी कर ली गई हैं, राजनीति से लेकर नुमाइश तक हर बाजार सजा हुआ है और हम ऐसे सुपर स्टार्स, सितारों को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ देख रहे हैं। इससे बड़ा दुर्भाग्य सिस्टम का क्या हो सकता है? इससे बड़ा दुर्भाग्य इस देश का, Punjab का और क्या हो सकता है? आज की रिपोर्ट यहीं तक थी। आ, उम्मीद करूंगा कि ये रिपोर्ट में कई अलग नुक्तों को मैं टच कर पाया। बहुत बहुत धन्यवाद इस रिपोर्ट को देखने के लिए। बहुत जल्दी एक और रिपोर्ट लेके फिर हाजिर होऊंगा। Thank you so much.